हाय गाइस, bitcoin कोशिश कर रहा है पच्चीस हज़ार डॉलर को तोड़ने की और पिछले छः दिनों के अंदर पांच बार इसने कोशिश करी, वहाँ हिट किया, लेकिन वहाँ उसको रिजेक्शन मिल रही है। और इस रिजेक्शन का सबसे बड़ा रीज़न है कि वहाँ पर आती है एक बड़ी रेजिस्टेंस, और एक बड़ी नहीं, इनफैक्ट दो बड़ी रेजिस्टेंस हैं, जो कि है 50 वीकली मूविंग एवरेज की और 200 वीकली मूविंग एवरेज की। और टेक्निकली कहा जाए तो वो एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस होता है। किसी भी स्टॉक में ले लो और बड़े crypto coins की बात करें, छोटे कॉइन्स की बात करोगे वो तो पंप टम्प चलता रहता है, लेकिन अगर बात करते हैं bitcoin की, उसके अंदर ये लाइंस बहुत अच्छे से काम करती हैं और इस टाइम पे ये चीज़ रेजिस्टेंस निकल के आ रही है। तो यहाँ पे आपको जो ध्यान रखना है, अगर हम यहाँ पे बुल मार्केट को कंटिन्यू देखना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं bitcoin यहाँ से नया ऑल टाइम हाई बनाए, तो दो लेवल्स यहाँ पे कंफर्म होने चाहिए। वीकली के अंदर ये 200 वीकली मूविंग एवरेज की के अंदर जो है bitcoin क्लोज करना चाहिए, जो कि लगभग पच्चीस हज़ार डॉलर आता है। और अगर बात करते हैं मंथली कैंडल के अंदर, तो 50 जो मंथली मूविंग एवरेज है उसके ऊपर इसको क्लोज करना चाहिए। अगर ये दोनों काम bitcoin कर देता है तो आप समझ लीजिएगा कि यहाँ पे हम एक ट्रेंड चेंज कंफर्मेशन बेरिश से बुलिश मोड में हम जा सकते हैं, और फिर हो सकता है ट्रेंड आने वाले टाइम के अंदर एक डेढ़ दो तीन साल के अंदर नया bitcoin ऑल टाइम हाई लगातार दिखे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना प्यार ज़रूर दिखाइएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पांच कॉइन्स की जो हमें लगता है डिप के अंदर है या एक मोमेंटम उनके अंदर आ सकती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर bitcoin के बारे में भी टेक्निकली कई बार चार्ट को देख के समझा दिया करो। तो सिंपल सा bitcoin के बारे में बात करूं तो यहाँ पे ये जो है 25,300 इसके लिए फ़िलहाल एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, जो कि आपको पता ही है 200 वीकली मूविंग एवरेज है। अगर मैं सपोर्ट की बात करता हूँ तो दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 50 मंथली मूविंग एवरेज की बात करते हैं या आप फिबोनाची की रेशियो देखते हो तो 23,000 और 23,500 एक सपोर्ट जोन यहाँ पर है। अगर बुरे हालात होते हैं तो 21,800 यहाँ पर इसके लिए एक सपोर्ट निकल के आता है। अगर यहाँ से जाता है तो सिंपल सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार डॉलर को ये ट्राई कर सकता है। तो इस बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, फिर किसी और वीडियो के अंदर करेंगे। लेकिन इसका इम्पैक्ट जो है D X Y dollar strong हो रहा है, धीरे धीरे वो वापस रिकवर कर रहा है, उसका भी इम्पैक्ट यहाँ पे bitcoin पे देखने को मिल रहा है। लेकिन जिस हिसाब से bitcoin यहाँ पर कोशिश कर रहा है बार बार ब्रेक करने की, तो हमें लगता है कि आने वाले टाइम के अंदर अगर थोड़ा सा यहाँ पे रहता है, थोड़ा करेक्शन देखने को मिलती है, एक हेल्दी है, और आने वाले टाइम के अंदर एक नया बूस्ट मिल सकता है और bitcoin pump कर सकता है।
अब बात करते हैं पांच कॉइन की जो हमें लगता है कि एक अच्छा खासा आपको प्रॉफिट बना के दे सकते हैं और उनके अंदर एक मोमेंटम आती दिख रही है, लेकिन ध्यान रखना है रिस्क हो सकता है, मार्केट करेक्ट कर सकती है, तो अपने पोर्टफोलियो का उतना ही पोर्शन लगाना है जिसको आप झेल सको। और उसमें से सबसे पहला कॉइन है 1 inch, इसके अंदर एक मोमेंटम आती दिख रही है, लेकिन जो भी कॉइन हम बता रहे हैं ना उनको आपको पार्ट में बाय करना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर जल्दबाजी नहीं करनी है, वेट लग जो है करना है। शेर देखा है ना, घात लगा के बैठता है, उसके रेट पे आएगा तभी वो जो है अटैक करेगा, उसका जो है शिकार पास आएगा तभी वो अटैक करेगा। तो आपको भी ऐसे ही करना है। तो 1 inch की बात करें, टॉप 100 कॉइन्स के अंदर आता है, एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, अभी तक कोई ख़ास मोमेंटम नहीं आई है, लेकिन अगर इसको अभी देखते हो तो आपको आइडिया लगेगा कि इसके अंदर एक ब्रेकआउट लगता है यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन क्या हमें इस रेट पे लेना चाहिए? हमें इस रेट पे नहीं लेना है। हमें जो है 3 या 2 पार्ट के अंदर आप ले सकते हो। पहला है कि अगर ये 0.6 डॉलर के आसपास आता है, दूसरा है 0.5 डॉलर के आसपास आता है और तीसरा है 0.44 डॉलर के आसपास आता है। तो ये तीन लेवल पे आपने तीन पार्ट के अंदर एंट्री कर सकते हो। और जिस हिसाब से मार्केट के अंदर हाइप बनती है, सिचुएशन जब मोमेंटम आती है तो जो है cryptocurrencies अच्छा करती हैं, लेकिन वेट कीजिएगा करेक्शन का। तो ये तीन लेवल्स के आसपास आए तो हम इस कॉइन के अंदर एंट्री लेंगे। और आपने नोटिस किया है, हमने शेयर भी किया था अभी रिसेंटली, Chinese coins का खेल चल रहा है या आप कह लीजिए मोमेंटम आ रही है। और आप देखोगे qkc की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आपने एक सटोसी के अंदर, इस कॉइन के अंदर खासकर बात करूँगा, लगभग बयालीस, पैंतालीस, सैंतालीस सटोसी से ये सीधा पहुँच गया 84 सटोसी। तो जिस हिसाब से Chinese coins की बात करें या चाइनीज़ नैरेटिव कॉइन की बात करें, उनके अंदर मोमेंटम आ रही है, तो ये कॉइन अगर आपको, अगर आप रख सको सटोसी के अंदर अगर बात करें तो यहाँ पर इसके अंदर 50 सटोसी और लगभग 46, 45 सटोसी दो पार्ट के अंदर आप यहाँ एंट्री ले सकते हो। और अगर यहाँ से ये चला, देखो जब भी मार्केट ऐसे मूव लेती है ना, तो ज़्यादातर इस कॉइन के अंदर हमने रेगुलर इंटरवल पे पंप देखे हैं, लेकिन काफ़ी टाइम से एक दो महीने से ठंडा था, लेकिन आपने देखा होगा 10-20% तो ये हफ्ते, दो हफ्ते, तीन हफ्ते के अंदर दे के चला जाता है। तो इसके अंदर अगर मोमेंटम आती है तो यहाँ से ये आपको 55 से लेके 64 और 70 80 जो है सटोसी तक देके जा सकता है, यानी कि 40-50% अगर हम बात करते हैं चलो यूएसडीटी के अंदर, तो वो भी यहाँ पे देके जा सकता है। तो इस कॉइन पे भी आपको नज़र बना के रखनी है। एक और कॉइन है Wabi, बाइनेंस पे लिस्टेड है, लेकिन ये बाइनेंस पे जो है लिस्टेड है सटोशी की फॉर्म के अंदर, ये जो है वैसे नहीं है। और ध्यान रखो कि लगातार जिस हिसाब से आप देखोगे, पहले कहीं कोई मोमेंटम नहीं थी, लेकिन पिछले रेगुलर इंटरवल पे इसके अंदर मोमेंटम देखने को मिलती है, क्योंकि बाइनेंस के यूएसडी पेयर को लेके लगातार न्यूज़ निकल के आती है। अब कल ये लिस्ट होगा कि नहीं होगा हमें नहीं पता, लेकिन अगर यहाँ पर नोटिस करते हो तो ध्यान रखिएगा कि दो पार्ट के अंदर इसके अंदर एंट्री आप ले सकते हो, लगभग 600 सटोशी के आसपास यहाँ मिलता है, और जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो है लगभग 5570 सटोशी के आसपास। अगर यहाँ मिले तो आप इसके अंदर एंट्री बना सकते हो। और जिस हिसाब से कह रहे हैं चाइनीज़ नरेटिव कॉइन की बात करें या बैकग्राउंड जैसा उनका है, तो ये कॉइन भी आपको एक अच्छा रिटर्न दे के जा सकता है। ध्यान रखिएगा, जो मैंने अभी तक कॉइन शेयर करे हैं वो छोटे कॉइन हैं, bitcoin थोड़ा करेक्ट करता है तो ये अच्छा खासा गिर भी सकते हैं, और अगर गिरने की बात करें तो ये 10-20% करेक्ट भी कर सकते हैं। एक है मीम कॉइन, अगर Doge coin की बात करें अभी तक कोई खास मोमेंटम इसके अंदर नहीं देखने को मिली है। इसके अंदर आपकी एंट्री एक यहाँ पे 0.082 के आसपास बनती है, अगर यहाँ तक आए तो आप एंट्री बना लीजिएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट एंट्री मैं देख रहा हूँ इसके अंदर तो 0.078, अगर ये यहाँ तक आता है तो इस बार एंट्री मिस मत करना। एक अच्छी सपोर्ट है यहाँ पर, और यहाँ से पूरे चांसेस हैं कि ये दोबारा से बाउंस बैक कर जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक profit, quick profit regular interval पे इलॉन मस्क के ट्वीट आ गए तो 10 15 20 परसेंट ये भी कमा के दे सकता है। तो जो भी अभी कॉइन आपके साथ में जो शेयर कर रहा हूँ ना, ज़्यादातर कॉइन्स वो एक अच्छा खासा मोमेंटम के साथ में आपको प्रॉफिट बना के दे सकते हैं। एक कॉइन की बात और करना चाहता हूँ, वो है cake कॉइन। इस अभी देखो ये अपनी एक सपोर्ट पर है जो कि लगभग चार डॉलर के आसपास आती है। अगर cake pancake swap की बात करें तो कोई खास मोमेंटम नहीं देखने को मिली है। अगर ये यहाँ सपोर्ट बनी रहती है तो ये जो है लगभग साढ़े चार डॉलर तक जा सकता है। तो 25% का potential इसके अंदर है, 20 से 25% जो है ये दे के जा सकता है। साढ़े चार से इनफैक्ट ये पाँच डॉलर भी जा सकता है। लेकिन इसके अंदर भी आपको दो पार्ट के अंदर बाय करना है, एक तो यहाँ पे देखना है और दूसरा देखना है लगभग 3.8 डॉलर के आसपास आए या 3.75 डॉलर पे आए तो आप एंट्री बनाने की सोचिएगा। सारा खेल दोस्तों bitcoin का है और हम यही बोल रहे थे आपको कि इतना आसान नहीं होगा bitcoin के लिए चीज़ों को ब्रेक करना पच्चीस हज़ार डॉलर को, और तेईस से पच्चीस हज़ार डॉलर के बीच में अगर ये सस्टेन करता है, मेंटेन करता है, तो ये जो सारे कॉइन मैंने आपको बताए इसके अंदर आपको यहाँ पे मोमेंटम आती दिख सकती है, या पूरी ऑल्ट कॉइन मार्केट की बात करें तो एक ग्रोथ देखने को मिल सकती है। और दोस्तों आपने चैट जीपीटी के बारे में ज़रूर सुना होगा, एक बड़ी हाइप उसकी क्रिएट हो रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में लोग बात कर रहे हैं, उनके कॉइन्स पंप कर रहे हैं। तो ऐसे ही crypto के अंदर CryptoGPT एक नया प्रोजेक्ट आ रहा है और इसको लाने वाले हैं डाओ मेकर, और पहले वो कई इंपॉर्टेंट ऐसे प्रोजेक्ट लेके आए हैं जिन्होंने मल्टीपल एक्स रिटर्न दिया है। यहाँ पर एक कमाने का मौका है, यहाँ पर आपको मैं इसमें कोई पैसे नहीं लगाने हैं, अगर आप सिंपल सा रेफ़र कर सकें तो यहाँ पे आपके लिए भी अपॉर्चुनिटी बन सकती है कुछ ना कुछ यहाँ पे अर्न करने की। तो दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने आपको दे दिया है और इसके अंदर आपको रेफ़र करना है, अपनी ईमेल आईडी डालनी है और अपना नाम यहाँ पे बताना है और इनके सोशल मीडिया को आपने फॉलो करना है। अगर आप ये कर लेते हो तो यहाँ पर आप दस डॉलर, पचास डॉलर, पाँच सौ डॉलर और हज़ार डॉलर तक के चांस बनता है आपको यहाँ पे उनके जीपीटी टोकन जो लॉन्च होंगे बाद में उसको कमाने का।
उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ट्विटर Telegram पे हमें फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया हुआ है। अभी के लिए बता लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।